सो हेलो एवरीवन, देखेंगे आप bhel स्टॉक में आज गिरावट हो चुकी है, फोर परसेंट की शेयर में ऑलमोस्ट गिरावट हो चुकी है। सो, क्या करें इस स्टॉक में, क्या इसका सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है, ये बताऊंगी इस वीडियो में। और क्या इसमें फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए या नहीं, ये भी इस वीडियो में आगे बताते हैं। पहले हम चेक कर लेते हैं क्या क्या इसके प्रीवियस रिटर्न्स रहे हैं। सो, देखेंगे आप आज तो नेगेटिव रिटर्न्स रहे हैं, बट फाइव डेज़ में यहाँ पर वैसे पॉजिटिव रिटर्न्स रहे थे। आज एकदम से गिरावट हुई है, बाकी तो यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स इसके रहे हैं। वन मंथ में नेगेटिव रिटर्न्स आप देख रहे हैं, three point seven seven percent negative returns थे। पास्ट सिक्स मंथ में ज़्यादा खास रिटर्न्स नहीं है एंड ईयर टू डेट में भी ठीक ठाक पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। वन ईयर में वैसे सही रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं one hundred ten percent. So long term perspective से भी होल्ड करने का आप लोग सोच सकते हैं इस स्टॉक में। बाकी फाइव ईयर में भी सही रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं फाइव हंड्रेड परसेंट। ऑल टाइम में देखा जाए सो फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी एट परसेंट इसके रिटर्न्स रहे हैं। ओवरऑल रिटर्न्स जो हैं इसके ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का आप लोग सोच सकते हैं, बट कई लोगों का व्यू यहाँ पर शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से होगा या मिड टर्म पर्सपेक्टिव से होगा। सो बता दूं आप लोग अभी होल्ड रखिए इस स्टॉक को, ठीक है। और फ्रेश एंट्री भी ले सकते हैं आप लोग, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम में आपको ये चार्ट दिखाऊं, सो हैमर पैटर्न इस स्टॉक में नज़र आ रहा है। यहाँ पर देखेंगे आप काफ़ी गिरावट के बाद यहाँ पे हैमर पैटर्न फॉर्म हुआ था, फिर क्लोजिंग भी अच्छी खासी यहाँ पे ऑन वीकली टाइम फ्रेम ये शेयर दे गया है। पिछले फ्राइडे को मतलब यहाँ पर क्लोजिंग भी अच्छी खासी हुई है, देखेंगे आप। तो अभी यहाँ पर थोड़ा बहुत रिटेस्टिंग हो रही है, बाकी सपोर्ट लेवल 251 के अराउंड है। सो अपने ओन रिस्क में इस शेयर में आप लोग फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पस से है। बाकी जिनके पास ये शेयर है होल्ड रखिए। अगर ज़्यादा क्वांटिटी है शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से, सो कुछ क्वांटिटी बुक करने का आप लोग सोच सकते हैं अगर आप प्रॉफिटेबल हैं। बाकी 280 के अबाव इसने सस्टेन कर लिया है, सो 300 ये जाता हुआ दिख सकता है इन मिड टर्म पर्सपेक्टिव, ठीक है। अगर ये 300 के अबाव भी सस्टेन करे सो मैक्स ये आपको 330 20 के अराउंड एक रेजिस्टेंस दिखा सकता है। सो अपने रिस्क में इस शेयर में बने रहिए, फ्रेश एंट्री अपने रिस्क में लीजिए। बाकी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से वैसे शेयर बढ़िया नज़र आ रहा है, सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी आप लोग इस स्टॉक में अपनी होल्डिंग बना सकते हैं। गवर्नमेंट स्टॉक है, सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी सिक्योरिटी रहती है, तो सिक्योर ये शेयर नज़र आ रहा है। आप लोग अपने रिस्क में इस शेयर में बने रहिए या फ्रेश एंट्री लीजिए। एंड I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching this video.